प्रिय बच्चों, आपका पुनः स्वागत है आपके YouTube channel पे। और आज हम लोग करेंगे प्रोजेक्ट कार्य हिंदी का। जो प्रोजेक्ट कार्य मिला है आपको कक्षा आठवीं का, आज हम उसका सॉल्यूशन देखेंगे या उसको कैसे कर सकते हैं हम आपको यहाँ पर बताएंगे। तो प्रोजेक्ट कार्य हिंदी कैसे लिखें या आप कैसे लिख सकते हैं उस पर हमने पूरा वीडियो बनाया है जिसको आपको अंत तक देखना है। अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट करके पूछ लेना है। यहाँ पर आपको बाजू में दिख रहा ही होगा प्रयोजना का क्रमांक एक, मतलब कि हमारा प्रोजेक्ट नंबर एक है। हमने यहाँ पर आपको चार प्रोजेक्ट करके दिखाए हैं, लेकिन आपको करना क्या है, अगर आपको कोई भी दो मिले तो कोई भी दो प्रोजेक्ट कार्य ही करना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कक्षा आठवीं का प्रोजेक्ट कार्य हिंदी का। इसके पहले भी हमने पूरे प्रोजेक्ट कार्य डाल दिया, आप वह भी देख सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट लगता है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, हम आपको लिंक भी दे देंगे। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो उसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जुड़ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रोजेक्ट कार्य हिंदी ऐसे लिखें या आपको 20 में से 20 अंक कैसे प्राप्त करना है यह हम जानेंगे। तो चलिए प्रोजेक्ट कार्य की तरफ चलते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए हमारा परियोजना क्रमांक एक आपके सामने आ गया है, जिसमें आपको प्रश्न नंबर एक, ये प्रोजेक्ट कार्य है हिंदी का, आपको ऐसे ही लिखना है तभी 20 में से 20 अंक प्राप्त करेंगे आप। तो देखिए, मुक्तानंद जी के समान क्या आपके आसपास कोई ऐसे मनोरंजन पात्र हैं? यदि हाँ तो उन पर एक आलेख आप भी तैयार कीजिए। आपने मुक्तानंद जी वाला पाठ तो पढ़ ही लिया होगा, तो वहाँ पर उनके लिए मनोरंजन का पात्र जो था उसी के आधार पर यहाँ पर बोल रहा है वो आपसे कि उन्हीं के आधार पर अगर आपके आसपास भी कोई ऐसा मनोरंजन पात्र है तो आप उसके बारे में भी आलेख तैयार कर हमें बताइए। तो देखिए, मैं थोड़ा सा पढ़ के आपको बताता हूँ, फिर आगे की तरफ लेके चलूँगा। उत्तर यहाँ पर हम उत्तर के रूप में लिख सकते हैं, मानव स्वभाव ही आनंद मनोरंजन प्रिय है। सुखद और स्वस्थ जीवन जीने के लिए जिस प्रकार अन्न पानी और यहाँ पर या कर लीजिएगा, अन्न पानी और हवा आवश्यक है, उसी प्रकार स्वस्थ मनोरंजन के लिए शुभ क्षण भी परम आवश्यक है। देखो बच्चों, तो इस प्रकार से आप ये देखिए प्रश्न नंबर एक का उत्तर इस प्रकार से लिख लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर प्रश्न नंबर एक हो गया, ये हमारा प्रयोजना नंबर एक भी याद रखेंगे, प्रोजेक्ट नंबर एक या प्रयोजना नंबर एक। उसी के साथ अब हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर प्रयोजना नंबर दो आ जाएगा। हमने यहाँ पर प्रश्न नंबर दो दिया है क्योंकि ऊपर एक था, इसके लिए हमने यहाँ पर दो दे दिया है। अब आपसे परियोजना नंबर या प्रोजेक्ट कार्य दो क्या बोल रहा है, आपके आसपास कोई जलप्रपात हो तो उसका विवरण लिखिए। अब आपके आसपास कोई भी जलप्रपात अगर है तो आपको उसका वर्णन करना है। जैसे यहाँ पर एक जलप्रपात गांगुलपुरा के बारे में वर्णन किया गया है एवं जल प्राप्ति कैसे होती है उसके बारे में। ये हमारा परियोजना नंबर क्या हो गया, दूसरा हो गया है। अब आगे की तरफ देखेंगे आप परियोजना नंबर तीन या प्रोजेक्ट कार्य तीन देखेंगे। प्रोजेक्ट कार्य तीन में आपको नजर आ रहा होगा यदि आप पिछले दिनों में कहीं भ्रमण पर गए हों तो उसका विवरण अपनी डायरी के रूप में लिखित दीजिए या लिखिए। अगर आप कहीं भी घूमने गए हैं तो उसको आपको अपनी डायरी में लिखना है, तो कैसे लिखेंगे आप यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर हम लिखे हैं लॉजी का किला या लॉन्जी का किला जो घूमने गया था वहाँ का है ये। ये कहाँ पर स्थित है? तो ये बालाघाट में स्थित है। तो यहाँ पर बालाघाट से जो 50 किलोमीटर की दूरी पर लगभग स्थित है यहाँ, तो आप पूरा ये वाला यहाँ पर लिख सकते हैं। ये हमारा परियोजना नंबर कौन सा हो गया? तीसरा हो गया, यानी कि प्रोजेक्ट कार्य हमारा ये कौन सा है बच्चों? तीसरा। आप इस प्रकार से पूरा कर लीजिएगा, आपको पूरे में से पूरे ही अंक मिलेंगे। अगर कोई भी सब्जेक्ट का चाहिए तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर भी मैसेज कर सकते हैं, नहीं तो व्हाट्सएप ग्रुप की भी लिंक है, आप व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए। हमने आप लोगों के लिए एक नया व्हाट्सएप ग्रुप वहाँ पर बना लिया है, आप उसे ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। अब आगे की तरफ हम बढ़ें तो यहाँ पर आपको दिखेगा प्रयोजना नंबर क्रमांक चार और प्रश्न नंबर ये कौन सा हो जाएगा हमारा पांचवा दे दिए हमने इसको, आप सुधार लीजिएगा, चौथा दे सकते हैं। आप अपने जीवन से जुड़ी ऐसी कौन सी घटना है जो सभी को बतलाना चाहेंगे उसे लिखिए। हमने यहाँ पर अपने जीवन से जुड़ी एक घटना के बारे में लिखा है, अगर आपके मन में और कोई घटना है तो आप उसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम में आ गई है पीडीएफ, डाल दिया गया है, वहाँ से आप ज्वाइन करके इसको लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगर आप यहीं से भी लिखना चाहें तो यहाँ से भी लिख सकते हैं। अब आपके मन में कई कमेंट होंगे तो उनको कमेंट बॉक्स में जाके कर लीजिए टाइप, हम उसका उत्तर आपको दे देंगे। यहाँ पर देखिए हमने जो लिखा है वह लिखा है अपने जीवन से जुड़ी एक घटना के बारे में, तो वह है कोविड नाइन्टीन के बारे में, जो पिछले दो साल पहले हुआ था ना, कोविड नाइन्टीन टू थाउजेंड नाइनटीन, हम्म, उसी के बारे में यहाँ पर हमने अपनी डिटेल लिखी हुई है। आप भी अगर आपको लगता है कि कोई डिटेल लिखना चाहिए तो आप उसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये इस प्रकार से हमारा ये क्या हो गया, हिंदी का प्रयोजना कार्य या प्रोजेक्ट कार्य हो गया है। आप कोई चार दिए हमने लिख दिए, आप कोई दो लिख लीजिएगा, कोई दो भी लिखेंगे तो पूरे में से पूरे अंक आपको मिल जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप पूरे दो ही लिखिएगा और बहुत अच्छी राइटिंग के साथ लिखिएगा। यहाँ पर हमने टाइप करना थोड़ा जरूरी नहीं समझा, क्योंकि हिंदी मतलब हमने यहाँ पर आपको लिख के बताया जिससे कि आपको लिखने में बहुत अच्छा लगे, जैसा लिखा है वैसा ही आप लिख सके। ठीक है बच्चों, तो अब हम लोग अगले वीडियो में आपके लिए और अगले सब्जेक्ट का लेके आएंगे प्रयोजनाकार। उसके पहले अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि आगामी वीडियो जो भी हम डालते हैं वो आपको मिल जाएंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी अवश्य कीजिएगा। ठीक है बच्चों, हम मिलते हैं अब अगले वीडियो में। Thank you for watching children.